वहीं चरखी दादरी की रहने वाली Vinesh Phogat ने कॉमनवेल्थ गेम्स में महिला कुश्ती में गोल्ड की हैट्रिक बनाकर इतिहास रच दिया है। बता दें कि Vinesh Phogat का यहां तक का सफर इतना आसान नहीं था। यहां तक पहुंचने के लिए उन्होंने जी तोड़ मेहनत की। कई साल पहले विनेश के पिता की मौत हो गई थी, जिसके बाद उनके ताऊ महावीर फोगाट ने उन्हें अपनाया, जिसके बाद अपनी जी तोड़ मेहनत के बाद उन्होंने ये मुकाम हासिल किया है। Vinesh Phogat की सफलता के पीछे उनकी मां का भी बेहद अहम योगदान है।
अन्य मेहनत करी है ताऊ जी ने वही इसके साथ बहुत जोर लगाया है। हमने भी वही खान पीने का हमने भी टाबरा पूरी रखी मेहनत, दिन रात एक करे भाई दूध दही अपना टेम पर खिलाना पियाना, बालका टेम पर उठाना, भाई अपनी भैंस पालते बेचते घी बेच देते हुए बालका खातिर अपनो पूरी ध्यान करी है भाई एक दिन रात एक करके बालका आज है जगह पर बेटियां ने पहुंचाई से।
विनेश को हम बचपन से खूब अच्छी तरह से जानते हैं, क्योंकि हमने भी खूब साथ ही प्रैक्टिस की हुई है। और जब छोटी सी थी जब भी इसमें बहुत अच्छा टैलेंट था, सभी बच्चे मेहनत करते थे, लेकिन विनेश सबसे एक्स्ट्रा मेहनत करती थी। और जब गीता बबीता मेडल ले आई तो उसी टाइम विनेश ने कह दिया था कि मैं इनसे भाई ऊपर ओलंपिक में गोल्ड मेडल लेना मेरा एक सपना है। और विनेश ने बहुत मेहनत की, जिसके कारण आज वो commonwealth में मेडल ले आई है।
तो विनेश जिस टाइम से ये 2000 में शुरुआत हुई उस टाइम में तकरीबन छः साल की रही होगी। और आज जब छः साल का बच्चा सुबह साढ़े तीन बजे उठ के और प्रैक्टिस करना, शुरुआत में हमारे साथ हम बड़े थे तो साथ जाना हर रोज़, हम भी किसी टाइम में प्रैक्टिस में कुछ कमी रह जाती थी, न करना ये होना, लेकिन उसका हमेशा ये था कि मैं ग्राउंड में जाना है और क्यों सबसे छोटी रहेगी और छोटे होने के नाते भी उसके ऊपर एक एक्स्ट्रा ये था कि तेरे को तो करनी ही करनी है।